एक एक टिप सीखते हुए हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। मुझे बहुत खुशी है कि इस पूरी सीरीज में आप सभी लोग मेरे साथ में हैं। आपके कमेंट्स, आपके सुझाव मैं बिल्कुल पढ़ रहा हूँ और उसी हिसाब से मैं एक एक वीडियो आपके लिए लेके आ रहा हूँ। ये पूरी सीरीज है productivity Improvement के बारे में, जिसमें आप अपनी productivity को डबल कर सकते हैं। कम से कम की मैं बात कर रहा हूँ, कम से कम हम डबल कर सकते हैं। आज की हमारी टिप नंबर फाइव है। टिप नंबर फाइव शुरू करने के पहले मैं आपको याद दिला दूं कि अगर आपने इसके पहले के वीडियोस नहीं देखे तो ज़रूर देखिए, सारे वीडियोस देखिए। और अगर आप डिटेल में सीखना चाहते हैं और रिच कंटेंट पाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार ज़रूर चेक कीजिए। चलिए मित्रों, शुरू करते हैं आज का सफ़र। Tip number five, what is this tip number five? एकदम जबरदस्त टिप है ये, और ये टिप ऐसी है जिसमें मैं खुद कई सालों तक गलती कर रहा था जब तक मैंने ये टिप नहीं सीखी, और इस गलती की वजह से मेरी productivity कम थी। और जब से मैंने इस टिप के ऊपर काम करना शुरू किया है, मेरी productivity डबल हो गई है। चलिए, what is this tip? Identify task value. This is the tip number five. Identify task value. What do I mean by this particular sentence? Identify task value. इसको एकदम सरल हिंदी भाषा में अगर मुझे ट्रांसलेट करना है तो इसे मैं कहूंगा टास्क की औकात। औकात ये शब्द थोड़ा सा गड़बड़ शब्द है, मैं जानता हूं, लेकिन फिर भी इसका प्रयोग यहां पे मैं कर रहा हूं। आइडेंटिफाई टास्क की औकात, टास्क की वैल्यू। अब वैल्यू का मतलब सामान्य रूप से यह समझा जाता है कि value means in terms of money. अगर ये मैं काम करता हूं तो इसमें मुझे कितना पैसा मिलने वाला है, तो ये टास्क की वैल्यू हो सकती है, लेकिन इसके साथ में और भी कुछ चीजें हो सकती है जो कि नॉन मॉनिटरी हो सकती है। There may be some non monetary value for a task. अब ये टास्क की वैल्यू क्या है, ये आइडेंटिफाई कैसे करना, इसके बारे में अगर आप जानना चाहते तो आप अपने आप से चार सवाल पूछिए। चार सवाल कौन से? ये चारों सवाल मैं दे रहा हूं आपको। कोई भी काम जब आप करना, करने के बारे में सोचते हैं, करना शुरू करते हैं, तो आप उस टास्क की वैल्यू जानने के लिए आप अपने आप से चार सवाल पूछिए। कौन से चार सवाल? First question, what if this task is not done at all? ये काम अगर मैंने किया ही नहीं तो क्या होगा? आपके दांत में दर्द है और आपको डेंटिस्ट के पास जाना है और आप डेंटिस्ट के पास नहीं जा रहे हैं, डीले कर रहे हैं, देर कर रहे हैं, ठीक है कल जाऊंगा, परसों जाऊंगा, बाद में जाऊंगा, और ये काम आपने किया ही नहीं तो क्या होगा? What is the value of this task? Identify. तब आपको समझेगा कि ये काम कितना जरूरी है। पॉइंट नंबर वन। ऐसे कई सारे काम हम जिंदगी में करते हैं, कभी-कभी जिसकी कोई वैल्यू नहीं होती है, जो काम नहीं किया तो भी चलेगा, लेकिन हम उसको बड़े अर्जेंटली कर देते हैं। आपको किसी दोस्त ने खाना खाने के लिए घर पे बुलाया है, ये एक टास्क हो गया आपके लिए, ये काम आपने किया ही नहीं तो क्या होगा? दोस्त नाराज होगा नहीं होगा, ये आपको पता है। तो what is the value of this task? कभी-कभी <clears throat> हमें जाने की जरूरत भी नहीं होती है, वो दोस्त नाराज भी नहीं होने वाला है, फिर भी हम बाकी सारे काम धंधे छोड़ के इस काम को कंप्लीट करते हैं जिसके करने की कोई जरूरत नहीं है, नहीं किया तो भी चलेगा। और कभी-कभी ऐसा होता है जिस काम को हमें करने की सही में जरूरत होती है फिर भी हम उस काम को डीले करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके समझ में आ गया। दूसरा question, what if this task is delayed? ये काम करना तो जरूरी है, हमें पता है, लेकिन ये आज नहीं कल किया तो क्या होगा? कल कर सकते हैं, परसों कर सकते हैं, चार दिन के बाद कर सकते हैं, एक महीने के बाद कर सकते हैं। अब आपको पता चलेगा what is the value of this task. आपके दांत में दर्द है, डेंटिस्ट के पास जाना जरूरी है, आपने जाना चाहिए, इसको डिले नहीं कर सकते। लेकिन दोस्त ने खाना खाने के लिए घर पे बुलाया, डिले हो सकता है। What if the task is not performed with highest quality? एक आधा काम है जो कि थोड़ा सा कम ज्यादा ऊपर नीचे हुआ तो भी चलेगा, ऐसा है। और एक काम ऐसा है जो कि बिल्कुल भी कम ज्यादा ऊपर नीचे हुआ तो नहीं चलेगा। तो ये काम ऐसा है जो कि थोड़ा बहुत कम ज्यादा हो सकता है, तो आप इसे दूसरे को दे सकते हैं, खुद करने की जरूरत नहीं है। और जहां पे आपको लगता है कि ये काम बहुत ही क्रिटिकल है, ये काम तो टॉप मोस्ट क्वालिटी से होना ही चाहिए, वहां पे आप या तो खुद या तो आपका सबसे भरोसेमंद इंसान जो भी है, जिसको आप काम देके निश्चिंत हो सकते हैं, जो आप जानते हैं कि इसको मैं काम दूंगा तो ये टॉप मोस्ट क्वालिटी से होगा, मेरे से भी अच्छे क्वालिटी से होगा, तो आप उसको ये काम दे सकते हैं। तो तीन सवाल हमने देख लिए। चौथा सवाल मैं यहाँ पे आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं, what if the task is perform by others? तो क्या मैं ये काम दूसरे को दे सकता हूं? अब तीसरा और चौथा सवाल थोड़े से आपस में रिलेटेड है, इंटरकनेक्टेड है, लेकिन कभी भी इसके बाद जब आप कोई भी काम करने के बारे में सोचेंगे, काम शुरू करेंगे, तो ये चार सवाल आप अपने आप से पूछिए, आपको पता चलेगा what is the value of task, should I invest my personal time, money and efforts in this particular task. हम टाइम, मनी और एफर्ट्स तीन चीजों के बारे में बात करते हैं जब भी टास्क की बात आती है। तो यहाँ पे productivity के मामले में अभी सिर्फ मैं टाइम की बात कर रहा हूं। तो क्या मैंने खुद ने इस काम में ये मेरा खुद का पर्सनल समय देना चाहिए क्या? एफर्ट और मनी तो ठीक है, उसके बारे में फिलहाल नहीं बात करते। अभी productivity इंप्रूव करना है आपको, तो सबसे पहले आपको टाइम के बारे में ही सोचना पड़ेगा, समय के बारे में सोचना पड़ेगा। तो समय मैंने खुद ने देना चाहिए क्या? अगर आपको ये चारों सवाल के जवाब उस दिशा में लेके जा रहे हैं जिस दिशा में आपका पर्सनल टाइम जरूरी है, तो फिर आपने जरूर देना चाहिए। मित्रों, हम बहुत बार ये सवाल अपने आप से नहीं पूछते हैं और नहीं पूछने की वजह से होता यह है कि हर काम हम खुद ही करने के बारे में सोचते या कर भी डालते हैं और अल्टीमेटली होता है कि जो काम सही में हमने करना चाहिए वो हम करते ही नहीं है और ऐसे काम हम करते हैं जो कि हमने नहीं करने चाहिए। So you will be able to identify the value of task by asking these four questions to you. And one more important aspect about value of task, don't love. What does it mean? मोहब्बत ना करे, प्यार ना करे, किससे? कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं जो टास्क को आई लव यू कहते हैं। What does it mean? उन्हें एक आधा काम करने में बहुत मजा आता है तो वो काम को लगातार करते हैं, बार-बार करते हैं, क्योंकि उनको उस काम में बड़ा मजा आता है, बहुत आनंद आता है। और एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पे कि वो काम समझो एक घंटे का है तो उस काम को वो चार घंटे तक करते हैं। मतलब इन शॉर्ट, जितने समय में वो काम हो सकता है उससे ज्यादा समय उसको देते हैं। क्यों देते हैं? क्योंकि उनको काम करने में मजा आता है। तो मजा ये उनको चाहिए, चाहिए तो एक घंटे का मजा नहीं, हमको चार घंटे का आनंद चाहिए, चार घंटे का मजा चाहिए। तो they enjoy doing certain task. For example, हमारे ऑर्गेनाइजेशन में अलग-अलग सम-, अलग-अलग तरह के काम होते हैं। एक काम है कस्टमर से जाके मिलना। कस्टमर से जाके मिलेंगे, एग्जिस्टिंग कस्टमर या प्रोस्पेक्टिव कस्टमर से हम अगर मिलते हैं तो कुछ ना कुछ इनकम होने की पॉसिबिलिटी है। और यहाँ पे पॉसिबिलिटी है कि सामने वाला हमें समय ना दे, हमें चार बातें खरी खोटी सुना दे, बोलेगा तुम्हारे प्रोडक्ट में गड़बड़ है, पिछली बार हमने तुमसे प्रोडक्ट खरीदा था, तुमने बराबर सर्विस नहीं दिया, मैंने मेरा फोन आप लोग उठाते नहीं है। ऐसी कुछ उल्टी सुल्टी बातें, उल्टी पुल्टी बातें हमारे साथ करे, जिसकी वजह से हमें थोड़े सा, हमारा, हमें थोड़ा सा दर्द हो, तकलीफ हो, या फिर जो सुनने में अच्छी ना लगे, इसलिए लोग कस्टमर से जाके मिलते नहीं है। दूसरा काम है ऑफिस में ब्रोशर डिजाइन करना, वेबसाइट डिजाइन करना। अब ये काम ऐसा होता है, ब्रोशर डिजाइनिंग का काम, ये काम अगर आप चाहे तो किसी को दे सकते हैं, खुद भी कर सकते हैं, और खुद को करना है तो हो सकता है आधे घंटे में किया जाए, एक घंटे में किया जाए, लेकिन ये ब्रोशर डिजाइनिंग का काम अपने को करने में बहुत मजा आता है, इसलिए लोग इसको चार घंटे, छह घंटे, आठ घंटे, दो दिन, चार दिन सिर्फ ब्रोशर डिजाइनिंग चल रहा, वेबसाइट डिजाइनिंग चल रहा। तो यहाँ पे टास्क की वैल्यू जो है ये लोग भूल जाते हैं, और भूलने की वजह से गलत काम में जिसकी कोई ज़रूरत नहीं है उसमें बहुत सारा समय देते हैं, और फिर कहते हैं कि मेरे पास टाइम ही नहीं, क्या करूं, बहुत समय की कमी है। So friends, whenever you are starting or thinking about any task, just think about this particular concept. What is the value of this task? Identify the value and then only decide about the time to be spent on this particular task. Unless and until you do this exercise, you cannot improve. You means including me, everybody, मैं सबकी बात कर रहा हूँ। हम उसके बिना हमारी productivity को बढ़ा नहीं सकते, क्योंकि हमारे पास, सभी के पास, आपके पास, मेरे पास, सभी के पास समय जो है वो एक जैसा है, 24 घंटे, एक दिन में 24 घंटे, तो उससे ज़्यादा समय हम क्रिएट नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए जो है उसी को मैनेज करना पड़ेगा, जो है उसी को हमें प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज करना पड़ेगा। तो आज का ये सेशन मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ। मुझे आशा है कि आपको ये टिप ज़रूर पसंद आई होगी, ये टिप आपके काम में भी आएगी। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बार सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, उसके साइड में ही एक बेल आइकन होता है, उसे भी आप क्लिक कर सकते हैं ताकि आपको हमारे आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। आपके सुझाव कमेंट्स में मैं पढ़ता हूँ और उस हिसाब से बहुत सारे नए नए वीडियोस लाने की मैं कोशिश करता हूँ। Thank you very much, have a nice day, all the best.